आज में आपको इस thread gauge के बारे में बनाना चाहरा था यह thread gauge खलाता है इसको depth gauge भी बोलते हैं basically यह टायर के thread जो होते हैं इसको gauge को नापने के लिए स्तमाल होता है यह mm में हम लोग नापते हैं तो हम mm में नाप रहे हैं इसके इलाव़ अगर हम चाहें तो इसको standard के अंदर भी ये टायर है इस टायर के iderschnób आपको दिखाएधेरा होगा मैं आपको दिखारएधे हुआ हूँ इए आप your रही एक यह रही एक यह रही यह विए इस्ट्रिप के लाति जब posts इसित्रिप के बराबरों हो जाएगा तो हमें पत्त चल जाएगा कि यह टायर कॉता तो हम इसको नापना होता है ताकि हमें परद चल जा कि अब इस ही कितनी लाइफ बाकी रहेगा, यह वैसे तो basically हम यहाँ से नापना लेता है इसको हम रखेंगे और इसको हम दबाएंगे नीचे की तरफ हमें रीडिंग मिल गई, तो इसकी जो रीडिंग आई है वो five आई है असल में इसी चीज़ को फोकस करना आप कहां देख रहा होंगे कि five इप इसके इंदर आई तो आम तरो पर average हम तीन ले लें ताकि हमें accurate reading मिल जाए तो मैं एक और रिडिंग ले रहा हूँ तो यहां भी इसने आपको दिखाए दे रहा होगा कि ना इसकी रिडिंग 5 रिडिंग आई भी है इसी तरह मैंने एक रिडिंग और ले लेता हूँ मैं यहां पर रख के तो यहां भी आप देख रहा होंगे कि रिडिंग 5 आई है इसका मत तो इस वख हम इसको नापने के लिए क्योंके ये वेर स्ट्रिप है तो हमने फाइफ यहां नाप यह है लेकिन ना हमें क्योंके वेर स्ट्रिप तक नापना है तो हमें वेर स्ट्रिप की रिडिंग ली नहीं होगी ताके हमें पचले जाए कि कितना वर्नौट बाख है wear strip की अपनी जो up reading आई है वो आई है यहां पर आप देखें reading आई है 3 mm और यह 5 है 2 mm की wear strip है तो जो 5 mm हुमने ना पता है इसकी जो अपनी reading है wear strip की अच्छा wear strip की अपनी जो यह reading है यह 2 है तो हम 5 में तो इसका मतलब है हम आपस सिर्फ 3 mm की जो रहे गई यह तो इस सरा हमको अंदादा हो जाता है कि यह 3mm कितने अर्फे में खटम होगा आप ने 8mm अगर 2 साल में तीन साल में अगर खटम हुआ है तो बाकी आपका कितनी टाइम में खटम होगा आप इसको आराम से कलकुलेट कर सकते हैं मेरी अपनी गाड़ी के हिसाब से इसके अंदर अब सिफ मैकसिमम 20% इस टायर की लाइव बाकिर रह गई है शुक्रिया